आपके सामने और जबरदस्त चीज में <laughs> थोड़ा, हालांकि देखिए क्या है ना जी, समटाइम्स ये सब न्यूज इसलिए भी लाई जाती है, जैसे मैं pakistan के बारे में जो बताने जा रहा हूं उसका ना मतलब लॉजिक कुछ हो या ना हो, लेकिन हमारा कॉन्फिडेंस उससे बहुत बढ़ता है। कॉन्फिडेंस क्यों बढ़ता है? कई बार हमें लगता है पता नहीं pakistan हमारा क्या कर देगा, तो ऐसी स्थिति में कभी-कभार मतलब पड़ोसी के हालचाल भी पूछ लेने चाहिए। तो आइए इसी क्रम में आज आपके पड़ोसी के कुछ हालचाल बताते हैं। खबर है pakistan की। हालत यह है कि pakistan के प्रधानमंत्री इमरान खान ने कहा है कि वो इस्लामाबाद में जो उनका प्रधानमंत्री आवास है उसे किराए पर देना चाहते हैं। आप पूछेंगे अच्छा ऐसा क्यों? बहुत ही मतलब लिबरल प्रकार के हो गए हैं, यानी कि ये तो मतलब एक प्रकार से बहुत ही ऐसी मिसाल पेश करना चाहते हैं कि यहां से आगे हम राजा जैसी फीलिंग नहीं लेंगे, हम सामान्य प्रजा की तरह जिएंगे। नहीं बेटा, ऐसा नहीं है। तो क्या है, हालत खराब है, पैसा नहीं है। प्रधानमंत्री ने कहा है कि मैं प्रधानमंत्री आवास छोड़ रहा हूं, इसे किराए पर चढ़ा दो, जो पैसा मिले उससे देश की हालत सुधारो। गवर्नर से कहा है, जो राज्य के गवर्नर होते हैं उनसे कहा है कि जो बड़े-बड़े महलों में आप रह रहे हैं, जैसे आपने अपने राजस्थान में या फिर किसी भी स्टेट में देखा होगा गवर्नर हाउस बहुत बड़ा सा होता है, बोले उनसे खाली करवाओ और खाली करवा करके उन्हें किराए पर दे दो ताकि थोड़ा पैसा आए और घर चल सके। जी हां साथियों, तो pakistan के प्रधानमंत्री इमरान खान ने लिया है गजब का इनिशिएटिव। तो आइए आज चर्चा करते हैं उसी के साथ में। तो pakistan के प्रधानमंत्री इमरान खान ने हाल ही में कहा है कि इस्लामाबाद में स्थित उनका सरकारी निवास किराए पर दे दिया जाए किसी भी कल्चरल एक्टिविटी के लिए। तो साथियों, अब हमारे न्यूज़पेपर भी कुछ खेच ज्यादा ही देते हैं। वास्तविकता यह है कि इनके सारे पीछे की जानकारियां निकाल ली। जानकारी निकाली तो पता चला कि आफ्टर सेलिंग कार, असल में हुआ क्या ना जी, नवाज शरीफ की सत्ता हटी और इमरान खान प्रधानमंत्री बने। तीन साल हुए प्रधानमंत्री बने हुए, तीन साल हुए तो इन्हें नवाज शरीफ की कुछ भैंसें दिखाई दे गई। भैंसें थी कुछ महंगी, यानी बढ़िया भैंसें थी उनके पास में, तो भैंसें बेच करके इन्होंने pakistan सरकार को पैसा दे दिया कि देखिए मैंने भैंस बेच करके पैसे दे दिए। ऐसे ही साथियों, इन्होंने हाल ही में अपनी जो दिल मतलब आ, pakistan की जो खराब हालत है उसको बचाने के लिए इनके बेड़े में जो बहुत बड़ी बड़ी महंगी कारें थी वो बेच डाली। अब वो बेच दी तब भी बोले ये पकड़िए पैसा, इससे मतलब देश की मतलब इकोनॉमी को बचाइए। अब तो हद ही हो गई है। अब यह है कि इन्होंने कहा है कि भाई मेरा जो निवास स्थान है उसको भी किराए पर चढ़ा दो और देश के लिए पैसा इकट्ठा कर लो। लेकिन बंदे के अंदर गट्स क्या है अभी वो आपको पता चलेगा। तो Pakistan government put Imran Khan official home for the rent. साथियों, अगर किसी को भी लगता है कि वो यहां पर जाकर के कोई सांस्कृतिक कार्यक्रम करना चाहता है, कोई मतलब शैक्षणिक गतिविधि करना चाहता है, एजुकेशनल इवेंट करना चाहता है, तो ऐसी स्थिति में यहां जाकर के वो बढ़िया से इस बिल्डिंग को किराए पर ले सकता है। कोई फिल्म विल्म की शूटिंग करनी हो तो किराए पर ले सकता है। ये अपना घर छोड़ चुके हैं। तो ये है साहब pakistan के प्रधानमंत्री इमरान खान का जो ऑफिशियल सरकारी निवास। जैसे अपने प्रधानमंत्री का सरकारी निवास दिल्ली में है, ऐसे ही यहां पर इनका इस्लामाबाद में स्थित सरकारी निवास है। इस सरकारी निवास को ये छोड़ दिए हैं और कहा है कि जिसको अब देखिए भाई, ये मैं आपको न्यूज का क्रेडिट दे देता हूं, पहले ही हिंदुस्तान टाइम्स से हमने ये वीडियो लिया है, तो मैं आपको बता दूं। तो अब ये ना थोड़ा सा मजेदार बात है, इसलिए इस ऑडियो को सुनाना चाहूंगा। वैसे तो मैं चाह रहा था
तरीके से ये ये दो
बंदे के एक मिनट, एक मिनट, पहले मैं, पहले मैं ना बताता हूं, फिर आपको पता चलेगा। ये भाई साहब ये एक बात और जबरदस्त बोले, और क्या जबरदस्त बात बोले कि भाई pakistan दुनिया के उन प्रमुख तीन देशों में से एक है जिसको वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने कहा है कि इन्होंने अपनी बेगैरत के दिन और कोविड का कितना जबरदस्त प्रबंधन किया है। यह होता है सकारात्मक रवैया। आप होता है कि साहब कुछ भी कुछ मतलब पेन टूट गया, पेंसिल टूट गई तो दिमाग खराब कर लेते हैं। इन भाई साहब का घर किराए पर चला गया, गाड़ियां बिक गई, भैंस बिक गई, फिर भी एटीट्यूड देखें। अब वीडियो देखें आप, मैं इस वीडियो को थोड़ा ऑडियो के साथ प्रदर्शित करता पर है एनीवे मैं
हमारी मिसाल दी जाती है दुनिया में। आपको पता है कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के मुताबिक pakistan तीसरे नंबर पर वो मुल्क है जिसने सबसे बेहतरीन तरीके से ये ये दो रास्तों के बीच में अपने मुल्क बचा के निकल गया, यानी एक तरफ कोरोना, दूसरी तरफ अपनी माइशत को बचाना। हमारी माइशत ने मुश्किल वक्त और अल्लाह का करम है कि अब ऊपर जा रही है।
गजब ही कह दिया है साहब इनने, मतलब समझ रहे हैं आप, इनने जो कहा है प्लीज वो सुने, मतलब बहुत गजब बात बोली है इन्होंने। इन्होंने कहा है कि भाई हमने वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम कह रहा है कि हमने इकोनॉमी का और कोरोना का बेहतरीन प्रबंधन किया है। हमने ऐसा प्रबंधन किया कि हम दुनिया की तीसरी ऐसी इकोनॉमी है जिसने अपना प्रबंधन बेहतरीन तरीके से किया और हमारी इकोनॉमी अब आगे बढ़ रही है। आगे चलते हैं, सुनते हैं साथियों इनकी इन्हीं बातों को। अब पढ़ते चलिएगा, थोड़ी बहुत अंग्रेजी आपको भी आएगी, हम ट्रांसलेट करते चलेंगे। ये क्या है, हमारा इसका स्पीकर खराब है तो थोड़ा आपको आवाज प्रॉपर नहीं आती होगी, हम पढ़ते चल रहे हैं। तो साथियों यहां पर इन्होंने कहा है कि pakistan के अंदर फाइनेंशियल क्राइसिस है, ऐसी स्थिति में हमें यह निर्णय लेने पड़ रहे हैं। तो जरा देखिए, pakistan ने कहा है कि according to World Economic Forum, क्या बातें बोलते हैं इमरान खान साहब, मतलब ये बैट्समैन थे, बॉलर थे, लेकिन फेंकने वाले गजब थे, which greatly balanced Covid restriction and economic recovery. इनने कहा है कि भाई हमने तो गजब ही वाला जो है मैनेज किया है इकोनॉमिक रिकवरी को लेकर के। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने हमारी मतलब जबरदस्त तारीफ की है, हमारी इकोनॉमी जबरदस्त डिफिकल्ट टाइम में चल रही है, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि हमने इन सब चीजों को मैनेज कर लिया है। और मैनेज करने के लिए हमने pakistan गवर्नमेंट से कहा है कि वो जल्दी से हमारा घर किराए पर दे दे और किराए पर दे करके जो भी पैसा आए वो घर के लिए यानी घर सरकार के लिए इस्तेमाल करे। हमने अपने सीवियर क्रैश, जो कैश की हमारे पास हालत खराब हो रखी है, उस कैश की आपूर्ति के लिए अपना सरकारी निवास किराए पर देने के लिए, कोई फैशन की एक्टिविटी करना हो, कोई कल्चरल एक्टिविटी करना हो, कोई एजुकेशनल इवेंट करना हो, इसके लिए किराए पर दे सकते हैं। वास्तविकता यह हुई, इन्होंने पहले तो बहुत बड़ा वादा किया कि मैं इस घर को छोड़ के चला जाऊंगा और यहां पर चलना चाहिए एक इंस्टीट्यूट या फिर कोई यूनिवर्सिटी। लोगों ने मना कर दिया, ना भाई साहब नहीं चाहिए। ऐसी स्थिति में इन्होंने अपने द्वारा यह कहा है कि हमने पूरी तरह से स्थितियों को मैनेज कर लिया, क्योंकि हम अब किराए पर दे करके पैसे बचाएंगे और पैसे बचा करके हम आगे की तरफ इकोनॉमी को कैश क्रंच से, यानी कि जो पैसे की आर्थिक स्थिति इनके पास खराब हुई है, उससे बचाएंगे। देखो भाई, बात ऐसी है, हमने हिंदुस्तान टाइम्स को क्रेडिट दिया, हिंदुस्तान टाइम ने पीटीआई को क्रेडिट दिया, सब लोग एक दूसरे को क्रेडिट दे रहे हैं, है ना। जहां से भी हिंदुस्तान टाइम्स वाले सुन रहे हो भैया इस पे स्ट्राइक मत मारना यार, हम क्रेडिट दे रहे हैं, हिंदुस्तान टाइम्स का वीडियो है, ठीक है। चलिए, उम्मीद है आपको ये बात समझ में आ गई होगी। pakistan के प्रधानमंत्री इमरान खान की बातें जो हैं बड़ी रोचक और मतलब जबरदस्त हैं। एनीवे, अब इसके बारे में थोड़ी सी हम आपको ऑफिशियली और स्टैटिकल बातें बता देते हैं। स्टैटिकल बातें ये हैं कि pakistan की इकोनॉमी जब से इमरान खान आए हैं 19 बिलियन डॉलर श्रिंक कर गई है। आप पूछेंगे सर मतलब क्या होता है इसका, थोड़ा सा ये बताइए। और 19 बिलियन डॉलर सर छोटी सी तो रकम है, 60 बिलियन डॉलर तो अकेला चाइना दे रहा है। यार आप लोगों के लिए थोड़ी सी बात हो सकती है, लेकिन जिसकी इकोनॉमी मात्र 250 बिलियन डॉलर की हो, उसमें से 3 साल इनको आए हुए हुए हैं और 19 बिलियन डॉलर की इकोनॉमी इनकी सिकुड़ गई है। तो ऐसी स्थिति में इनके ऊपर बहुत ज्यादा प्रेशर है कि ये कैसे अपनी इकोनॉमी को रिवाइव करें, क्योंकि इनके पास में इस समय फंड का जबरदस्त क्राइसिस है। दुनिया भर के देश इनसे धन मांग रहे हैं, जो उधार दिया हुआ पैसा है वो मांग रहे हैं। आप पूछेंगे तो सर एक बार हमें भी बता दो इंडिया की इकोनॉमी कितनी बड़ी है, तो ज्यादा तो नहीं, लेकिन आप लोगों की सुविधा के लिए एक आंकड़ा मैं दे सकता हूं। आंकड़ा यह है, pakistan की जहां इकोनॉमी 250 बिलियन डॉलर की है, यानी जीडीपी 250 बिलियन डॉलर है सालाना, वहीं इंडिया की लगभग 2800 यानी 2800, लगभग 12 गुना pakistan की 12 टाइम्स जीडीपी इंडिया की है, है ना। तो आप कभी भी pakistan की बातों में आकर के इंडिया के लिए जो माहौल खराबी का चलता है उसमें मत लपेटे में आ जाया करिए, है ना। इनके हालत वही वाली बात है, घर में नहीं दानी और मम्मी चली भुनाने, समझे। तो यहां पर साथियों इनकी जो सरकार है इसके ऊपर 45,000 करोड़ बिलियन पाकिस्तानी रुपया, पाकिस्तानी रुपया, ये डॉलर में कन्वर्ट नहीं किया है, अदरवाइज थोड़ा कम लगता, फीलिंग आती है इसमें, इतना इनके ऊपर कर्जा है, समझे। तो एनीवे, तो pakistan की हालत से आपने समझ लिया होगा, pakistan के तहरीक इंसाफ पार्टी की तरफ से यह कहा गया है कि हम लोग सरकार की तरफ से यह प्रयास करेंगे कि किसी भी प्रकार से जितना भी क्राइसिस है उसको खत्म किया जाए। दुनिया में अब रिसर्च का विषय हो गया है। क्या रिसर्च का विषय हो गया है? यह भी न्यूज जो है वो अल जजीरा, ये सॉरी डॉन डॉट कॉम की है, इसको सुन लीजिएगा। डॉन यहां का प्रमुख अखबार है। ये क्या लिखता है? Why Pakistan economy has stagnant while Bangladesh and India have made rapid progress. देखिए क्या है ना, हमारे अंदर कुछ इस प्रकार से मतलब अविश्वास पैदा कर दिया गया है कि हमें लगता है कि हमारे न्यूज़पेपर बोलेंगे तो वो सरकार की तारीफ करेंगे। एनीवे, आप लोग इस अखबार को पहचानते हो, ये pakistan का अखबार है, इंडिया का नहीं है, ठीक है। इसकी वेबसाइट है डॉन, बहुत फेमस अखबार है ये, ठीक है। डॉन की न्यूज है तो वो क्या न्यूज है जरा पढ़ लीजिए। ये मई यानी आज से 2-3 महीने पहले की न्यूज है। क्या न्यूज है कि pakistan की इकोनॉमी तो रुक गई है, बांग्लादेश की और इंडिया की इकोनॉमी दमादम बढ़ती क्यों जा रही है, ये यहां पर रिसर्च का विषय हो रहा है। और इमरान खान की जो स्ट्रेटेजिक पॉलिसीज हैं, जैसे जबरदस्ती किसी ऐसे मामले में घुस जाना जिसकी वजह से उसके साथ में ग्रोथ के लिए कोई जुड़ना ही नहीं चाहता। जैसे रिसेंट डेज में अगर आप देखें तो pakistan का जो रवैया रहा वो इसके लिए बहुत घातक सिद्ध हुआ। जैसे भारत के आंतरिक मसलों में इसका बोलना, केवल बोलना भर होता तो भी शायद भारत माफ कर देता, लेकिन अंतरराष्ट्रीय मंचों पर जाकर के इस प्रकार से बिहेव करना जैसे दुनिया का पता नहीं कितना पैसा लेके बैठा हुआ है, पता चल रहा है कि इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन में जा रहा है, वहां पे कह रहा है कि मैं नाराज हो जाऊंगा और कश्मीर के मुद्दे पर आप लोगों ने कुछ नहीं किया, तो वहीं उइगर मुसलमानों के मुद्दे के ऊपर जाकर के फिर चाइना की गोदी में बैठ जाना। इससे क्या हुआ कि यहां पे जो अरेबिक वर्ल्ड है उसका इन्वेस्टमेंट नहीं आया। pakistan में सामान्यतया यूएई, सऊदी अरब ये बहुत बड़े इन्वेस्टर रहे हैं, ये इसको यूं ही पैसे देके रखते थे कि भाई ये पकड़ पैसे अपना घर चला। लेकिन जब से इसने सऊदी अरब को चैलेंज दिया कश्मीर के मामले पर, सऊदी अरब ने इसको किनारे कर दिया कि अब तुम रहो भूखे मरो, कोई दिक्कत नहीं है। ऐसे ही इसके द्वारा जो अन्य कार्य किए गए, जैसे आपको याद होगा, अगर आपको याद हो तो चार्ली एब्दो वाला एक विषय हुआ था फ्रांस के साथ, अगर आपको ध्यान हो तो फ्रांस की एक मैगजीन चार्ली एब्दो ने जो पैगंबर साहब की विवादित फोटो बनाई थी, उस फोटो की एनिवर्सरी के अवसर पर कुछ एक बार दोबारा ऐसा रिपीटेड कार्य हुआ जिसका यहां पर इतना विरोध हुआ कि फ्रांस के राजदूत को यहां से निकालो, इसके लिए पार्लियामेंट के अंदर बहस चल रही है। अरे यार, तुमको दुनिया का कर्ज दिलाने वाला फ्रांस है, क्योंकि फ्रांस में ही एफएटीएफ का मुख्यालय है, फ्रांस के पेरिस में ही फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स का मुख्यालय है, वहीं पर पेरिस में ही ओईसीडी के देश बैठते हैं, वो तुम्हें लोन दे या ना दे इसके बारे में निर्णय लेंगे, और तुम एक अलग पॉलिटिक्स में फंस गए। और वो पॉलिटिक्स ये कि भाई हमको फ्रांस को बायकॉट करना है। तो समझो इसने दो तरफ से आने वाली जो खैरात थी उसके ऊपर खुद से कुल्हाड़ी मार दी, यानी इसने अपने ऊपर आते हुए पैसे को खुद से दूर भगा दिया कि नहीं कोई बात नहीं, पॉलिटिक्स चलनी चाहिए। अब पॉलिटिक्स की हालत यह हो गई है कि यहां पर लोग जो हैं वो सरकार के खिलाफ खड़े हो रहे हैं कि यार ये चल क्या रहा है। मतलब न्यूज अब ये आ रही है कि भैंस बेच करके पैसे कमाए, कार बेच के पैसे कमाए, या फिर घर बेच करके पैसे कमाए। ये स्थितियां अगर बन गई, आपको मालूम होना चाहिए हाल ही में pakistan ने अपने यहां का सबसे प्रतिष्ठित एक पार्क था जो जिन्ना की बहन के नाम पर था, उसको बेचने की बात कर दी। यानी कि यहां पर सरकार अपनी ऐसी संपत्तियों को, मॉन्यूमेंट्स को बेचने का प्रयास कर रही है, और वो एक नीति का फर्क है, है ना। तो मतलब इंटरनेशनल जो मुद्दे होते हैं उनका प्रभाव एकदम दिखाई नहीं पड़ता, लेकिन लॉन्ग रन में वो काफी ज्यादा घातक सिद्ध होते हैं। अभी रिसेंटली जैसे ही तालिबान वाला मुद्दा pakistan के साथ सुनने में आता है तो अच्छे से पता है इसको कि तालिबान को शह देने का अर्थ हुआ कि अमेरिका से दुश्मनी लेना, और यह काम बखूबी कर रहा है, क्योंकि अमेरिका ने इतना पैसा आज तक pakistan को इसलिए दिया ताकि अफगानिस्तान में शांति रहे, लेकिन भाई साहब को कोई फर्क ही नहीं पड़ा। तो इसने एक तरफ अमेरिका को दुश्मन बना लिया, एक तरफ ओईसीडी देशों को दुश्मन बना लिया, गल्फ कंट्रीज को दुश्मन बना लिया, अब केवल एक देश इसके साथ बचा है, दैट इज चाइना। जब ये पूरी तरह चाइना पर डिपेंडेंट हो जाएगा तो इसकी हालत और ज्यादा खराब हो जाएगी। तो ये इसकी एक संस्थागत नीति का फेलियर है। एनीवे, ये नेतृत्व के अंदर ही ये क्षमता होती है कि वो पहचाने कि वो किस प्रकार के मतलब उस चीज को आगे से लीड करना चाहते हैं। ठीक है, तो ये था साथियों pakistan के हालात। जान करके तो खैर आपको भी ज्यादा मजा नहीं आया होगा, पर फिर भी कोई नहीं साहब, पता मतलब आपको इससे यह अंदाजा लगेगा कि भाई देखिए क्या हालत हो रखी है इनकी। आठ buffalo इन्होंने बेच दी नवाज शरीफ की, दो सौ मिलियन रुपए कमा लिए उससे। मतलब भैंस बेच के सरकार पैसे कमा रही है, गधे बेच के सरकार पैसे कमा रही है, ये गधे एक्सपोर्ट करके पैसे कमा रहे हैं भाई इन दिनों। इनके यहां पर शिकार करने के लिए पैसे लिए जा रहे हैं कि आओ हमारे यहां पक्षी मारो पैसे दे दो हमें। यानी इनके यहां हालत बहुत गंभीर हो चुकी है। और नेतृत्व किसी भी राष्ट्र का, अगर आपको जानकर के बड़ा मजा आया ना pakistan की हालत, तो मैं बता दूं खुश होने की जरूरत इसलिए नहीं है, अगर पड़ोस में कहीं पर भी कहीं उधम मच रहा है, अगर आपका पड़ोसी शराब पीकर गाली निकाल रहा है, तो यह मत समझिए कि वो खुद के घर का नुकसान कर रहा है, वो आपका भी नुकसान कर रहा है, क्योंकि अशांति वो आपके लिए भी पैदा कर रहा है। इसका फेल होना ये भारत के लिए भी चिंता का विषय है। इसलिए भारत ने बहुत बार pakistan को कई मसलों पर समझाइश दी है, भारत ने कई बार pakistan को समझाया है। इवन भारत सरकार ने तो अपने द्वारा मतलब इनवाइट तक किया था कि सार्क के प्रधानमंत्री मोदी जब बने सबसे पहले सार्क मीटिंग में इनको बुलाया गया कि आइए आप आकर के यहां पर इनवाइट किए जा रहे हैं, आप सदस्य राष्ट्र हैं, आकर के बैठिए और भारत के साथ में एक जैसे दुश्मनों से मिलकर लड़ा जाए। हमारे और आपके सेम दुश्मन है, गरीबी, अशिक्षा, अस्वास्थ्य की समस्याएं, ये कॉमन दुश्मन है, इनसे मिलकर लड़ें। पर वही है कि पॉलिटिकल नेतृत्व इनको किसी प्रकार से ये गतिविधियां नहीं करने दे रहा है। एनीवे, चलिए तो आगे बढ़ते हैं साथियों। तो ये आपको पता चली गई होगी, हाल ही में प्रधानमंत्री ने इन्होंने इकसठ कार बेच दी थी अपनी, मर्सिडीज, बीएमडब्ल्यू, ये जनता लेने आई हुई है, सरकार ने पैसे मतलब वो भेज दी थी। अभी कुछ दिन पहले इन्होंने सत्ताईस प्रॉपर्टी सरकार की डिफरेंट डिफरेंट उनको ऑक्शन करके बेच दिया है ना, ताकि सरकार को पैसा मिल जाए। तो हालत इनकी काफी ज्यादा खराब है, बिकने पर हालत आ गई है। प्रधानमंत्री का आवास किराए पर चला गया, ये बहुत ही दुखद है, है ना। चलिए एनीवे, फिलहाल यदि आप चाहते हैं Unacademy पर मेरे साथ पढ़ना तो जल्दी से Unacademy मोबाइल एप्लीकेशन अपने मोबाइल में, लर्निंग एप्लीकेशन मोबाइल में इंस्टॉल कर लीजिए गूगल प्ले स्टोर से, फोन नंबर से अपने आप को रजिस्टर कर लीजिए। सारी पुरानी क्लासेस अभी से देख डालिए क्योंकि सारी क्लासेस मेरे द्वारा उपलब्ध हैं। यदि आप यूपीएससी में सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो बुधवार को, आने वाले बुधवार तक आपके लिए एक बेहतरीन ऑफर जो है वो हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। जल्दी से सब्सक्रिप्शंस की लाइन लगा लीजिए क्योंकि बहुत सारा नॉलेज मंडे से आने के लिए तैयार है। Free special classes, paid classes, और मैं आपको बता दूं किसी भी कैटेगरी में, <clears throat> चाहे यूपीएससी, एसएससी, बैंकिंग, रेलवे, किसी भी एक्सवाईजेड कैटेगरी में यदि आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो मेरा रेफरल कोड अंकित टेन लगा के वहां दस परसेंट डिस्काउंट तो पाते ही हैं, और वहां जितने भी एडुकेटर्स पढ़ा रहे हैं उन सबकी क्लासेस को कितनी भी बार देख सकते हैं जब तक आपके पास सब्सक्रिप्शन है। कंटेंट को डाउनलोड कर सकते हैं, प्रिंट निकाल सकते हैं, टेस्ट दे सकते हैं, गाइडेंस ले सकते हैं, और इवन इतना ही नहीं, आप टीचर से टेलीफोनिकली बात भी कर सकते हैं। इतनी सारी चीजें Unacademy पर उपलब्ध हैं। जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए अपने आप को। सब्सक्रिप्शन के लिए तरीका मैंने बता ही दिया, अपने आप को रजिस्टर करने के लिए। और हां, याद रखिएगा, अंकित टेन रेफरल कोड लगा के 10% का डिस्काउंट प्राप्त कर लीजिएगा। अपना ख्याल रखें, बड़ों का सम्मान करें, छोटों को प्यार दें, अपना व्यक्तित्व इस प्रकार से विकसित करें कि महिलाएं आपके साथ सुरक्षित महसूस करें, और बच्चों की सिफारिश पर कि महिलाएं अपना व्यक्तित्व इस प्रकार से विकसित करें कि पुरुष भी उनका सम्मान करते हुए जिंदगी को लीड करें। Thank you so much, take care.